Hey guys welcome to Wealth Dekho dot com मेरा नाम है देव। गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, मैं आपको यहाँ पे बेस्ट 16 जो है यहाँ पे म्यूचुअल फंड के इंडेक्स फंड बताने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर जो इंडेक्स फंड होते हैं वो आखिर क्या होते हैं और जब भी मार्केट गिरता है और अगर आप इंडेक्स फंड के अंदर इन्वेस्टिंग करते हैं या लॉन्ग टर्म के लिए भी करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिशियल होता है, क्योंकि गिरते हुए मार्केट में जब आपको समझ में नहीं आ रहा होता है कि किस स्टॉक के अंदर मैं पैसा डालूँ, किस म्यूचुअल फंड के अंदर मैं पैसा लगाऊँ, तो सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी यही रहती है कि आपको हमेशा इंडेक्स फंड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। आपका इस इंडेक्स फंड का फायदा क्या होता है, जैसे आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे एक इंडेक्स फंड दिया हुआ है UTI Nifty index fund direct growth. अब गाइस इसके अंदर क्या होता है, अगर इस म्यूचुअल फंड का सिंपली अगर आप एक यूनिट खरीदते हैं तो उस एक यूनिट के अंदर आपको 50 कंपनियों की होल्डिंग्स मिल जाती है। अब गाइस ये जो 50 कंपनियां होती है ये वो कंपनियां होती है जो इंडिया की टॉप कंपनीज होती है और इसी के ऊपर आपका निफ्टी 50 का इंडेक्स चलता है। तो गाइस इसका मतलब क्या होगा, अगर मान लीजिए आज के दिन निफ्टी 50 जो है 1.65% से यहाँ पे गिरा, गिरा है, तो उतना ही आप मान लीजिए उसके आसपास वही चीज आपको यहाँ पे इस म्यूचुअल फंड के अंदर भी नजर आएगी। तो गाइस सिंपल सी बात है, निफ्टी जो इंडेक्स है कभी भी जीरो नहीं हो सकता। तो जो इंडेक्स फंड होते हैं उसके ऊपर आप आंख बंद करके पैसा लगा सकते हैं, क्योंकि गाइस आज नहीं तो कल ये हमेशा यहाँ पे ग्रो होने ही वाला है, कभी भी ये जीरो यहाँ पे नहीं हो सकता है। तो गाइस देखिए पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर क्या होता है, वहां पे कोई भी आपके पास में गारंटी नहीं होती है कि ये स्टॉक्स बढ़ेगा कम करेगा, हो सकता है जीरो भी जा सकता है, वहां पे आप फुल श्योर गारंटी प्रोवाइड नहीं कर सकते। लेकिन जो इंडेक्स इन्वेस्टिंग होती है वो हमेशा यहाँ पे आपको गारंटी आप खुद ही यहाँ पे ले सकते हैं कि भाई ये कभी यहाँ पे जीरो नहीं जाने वाला है, ये हमेशा यहाँ पे बढ़ने वाला है in terms of the long term period. So guys चलिए बात कर लेते हैं हमारे इंडिया के अंदर कौन कौन से यहाँ पे इंडेक्स चलते हैं, फिर उससे रिलेटेड हम लोग म्यूचुअल फंड्स की बात करेंगे। तो देखिए पहला तो आपका निफ्टी इंडेक्स हो गया, जिसके अंदर इंडिया की टॉप 50 कंपनियां होती है, उनका जो भी स्टॉक प्राइस चल रहा होता है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे इंडेक्स चल रहा होता है, जो कि रियल टाइम के ऊपर चल रहा होता है। सेकंड होता है सेंसेक्स, जो कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का यहाँ पे पार्ट होता है। सेंसेक्स के अंदर भी गाइस क्या होता है कि टॉप यहाँ पे 100 कंपनीज की जितना भी स्टॉक प्राइस चल रहा है उसके अकॉर्डिंग सेंसेक्स के यहाँ पे पॉइंट्स वगैरह डिसाइड होते हैं। अब गाइस यहाँ पे निफ्टी के अंदर क्या होता है, लोगों को सिर्फ इतना ही पता होगा कि निफ्टी 50 हुआ, लेकिन इसके अलावा भी कई सारे यहाँ पे इंडेक्स होते हैं, जैसे निफ्टी नेक्स्ट 50 हो गया, इसका मतलब है निफ्टी 50 के अंदर जो 50 कंपनियां है उसकी जो आग, आगे वाली 50 कंपनियां है, जो पीछे वाली 50 कंपनियां है, वो सारी यहाँ पे इंक्लूडेड होती है। निफ्टी 100 की बात करूं, मतलब शुरू की 50 और बाद की 50 दोनों मिला के निफ्टी 100 हो गया। उसके बाद मैं निफ्टी 200 की बात करूं, मतलब इंडिया की टॉप 200 कंपनीज उन सभी का यहाँ पे इंडेक्स। उसके बाद मैं गाइस निफ्टी 500 बात करूं, मतलब इंडिया की टॉप 500 कंपनीज। फिर आता है Nifty mid cap 150, mid cap के अंदर मतलब मिड साइज वाली जितनी भी कंपनियां हैं वो 150 कंपनीज का यहाँ पे इंडेक्स दिया हुआ है। उसके बाद में गाइस निफ्टी का बैंक इंडेक्स आता है। उसके बाद में निफ्टी का स्मॉल कैप वाली जो साइज कंपनीज होती है उसका 100 कंपनीज का भी यहाँ पे इंडेक्स आता है।
तो गाइस इन सभी इंडेक्स के बेस पे ही यहाँ पे म्यूचुअल फंड के भी इंडेक्स होते हैं। चलिए लाइन वाइज बात करते हैं कि कौन कौन से यहाँ पे बेस्ट आपके लिए इंडेक्स फंड हो सकते हैं। तो देखिए अगर मैं बात करूं सिंपली निफ्टी की, अगर आप निफ्टी के ऊपर बैट लगाना चाहते हैं, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करना चाहते हैं, तो इसके अंदर जो सबसे best mutual fund है that is the UTI Nifty index fund. इसके अगर मैं एयूएम की बात करूं, 5000 करोड़ की असेस मैनेजमेंट का ये मतलब होल्ड करता है, इसके अंदर इतना पैसा डाला हुआ है इन्वेस्टर लोगों ने। इसके मैं क्रिजल रैंक की बात करूं तो फोर्थ नंबर की क्रिजल रैंक इस फंड को यहाँ पे प्रोवाइड की गई है। और डायरेक्ट फंड के अंदर आप इजीली इन्वेस्ट कर सकते हैं। और ये जो ट्रैक करेगा, मतलब निफ्टी जैसे जैसे बढ़ता जैसा बढ़ता जाएगा वैसे ही आपको ये म्यूचुअल फंड भी यहाँ पे रिटर्न्स वगैरह प्रोवाइड करता जाएगा। अगर आप इसके रिटर्न्स की देख सकते हैं, यहाँ पे एक वीक के अंदर आपको वन परसेंट है, एक महीने में माइनस तीन है, तीन महीने के अंदर माइनस पॉइंट फाइव सेवन है, द-, छह महीने के अंदर दस परसेंट है और साल का यहाँ पे बत्तीस परसेंट है। और लॉन्ग टर्म में भी देखेंगे आप पांच साल का यहाँ पे सत्रह परसेंट का रिटर्न है। उसके अलावा गाइस ये जो पैसा लगाएगा नाइंटी परसेंट आपके सारे लार्ज कैप स्टॉक के अंदर लगाएगा, जो पचास कंपनियां हैं टॉप इंडिया की उसी में आपका पैसा लगेगा। और गाइस उसके बाद में नेक्स्ट फंड है that is the H D F C Sensex direct fund. तो जैसे जैसे सेंसेक्स का ये जो चलता रहता है इंडेक्स, उसी को गाइस ये पूरा ट्रैक करता है। इसके अंदर भी एटी नाइन परसेंट जो आपका पैसा है, जितनी बड़ी कंपनी है, लार्ज कैप कंपनीज है इंडिया की हंड्रेड कंपनीज, उन सभी के अंदर आपका पैसा लगता है। तो अगर गाइस इसके मैं एयूएम की बात करूं तो सबसे ज्यादा एयूएम है इन कंपैरिजन ऑफ जो भी सेंसेक्स का सबसे टॉप के अंदर फंड चलता है वो सिर्फ यही एच डी एफ सी का इंडेक्स फंड है। उसके बाद मैं अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं तो आप देख सकते हैं एक साल का थर्टी परसेंट, टू ईयर्स का नाइनटीन परसेंट, थ्री ईयर्स में सेवनटीन परसेंट, फाइव ईयर्स में सेवनटीन परसेंट, तो काफी अच्छे रिटर्न्स हैं। अब गाइस लोग क्या समझते हैं, हमारे पास में सिर्फ निफ्टी फिफ्टी और एच डी एफ सी टाइप मतलब जो सेंसेक्स होता है केवल उसी के यहाँ पे इंडेक्स फंड होते हैं, जबकि ऐसा नहीं होता है। इसके अलावा भी काफी सारे यहाँ पे इंडेक्स फंड होते हैं, तो चलिए उसकी बात करते हैं। सो गाइस यहाँ पे थर्ड इंडेक्स फंड है that is the Nippon India Nifty fifty value twenty index fund. तो गाइस यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी वैल्यू ट्वेंटी का मतलब ये है कि निफ्टी फिफ्टी के अंदर जो पचास कंपनियां हैं उसके अंदर जो सिर्फ ट्वेंटी वैल्यूएबल कंपनीज है उन्हीं के अंदर आपका पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट किया जाएगा। इसके अंदर भी मैं बात करूं तो नाइंटी नाइन परसेंट यहाँ पे आपका लार्ज कैप के अंदर पैसा आपका इन्वेस्ट होता है और इंडिया की जो टॉप सिर्फ ट्वेंटी कंपनीज है केवल उसी के अंदर पैसा इन्वेस्ट होगा, पूरी पचास के अंदर नहीं होगा। ये सिर्फ पचास में से ट्वेंटी कंपनी को यहाँ पे सेलेक्ट करता है। और ये गाइस रिसेंटली यहाँ पे लॉन्च हुआ है। छह महीने का रिटर्न्स की बात करूं तो थर्टीन परसेंट का यहाँ पे रिटर्न है जो आपका निफ्टी और सेंसेक्स दोनों को बीट करता है। उसके बाद में गाइस जो अगला म्यूचुअल फंड है that is the UTI Nifty two hundred momentum thirty index fund. Guys इसका मतलब सिंपल सा है कि जो निफ्टी टू हंड्रेड की कंपनियां है, मतलब इंडिया की टॉप टू हंड्रेड कंपनीज, उसमें से केवल थर्टी कंपनी को यहाँ पे सेलेक्ट किया जाता है जिनके जो स्टॉक्स होते हैं वो मोमेंटम पीरियड में होते हैं, मतलब वो बढ़ते रहते हैं एक साल के लिए। तो गाइस उसमें भी अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं छह महीने का यहाँ पे सोलह परसेंट का यहाँ पे रिटर्न है। प्लस अगर मैं कंपनीज की बात करूं सिक्सटी एट परसेंट आपका पैसा जो है यहाँ पे लार्ज कैप कंपनी में लगता है और ट्वेंटी एट परसेंट पैसा आपका सिर्फ मिड कैप कंपनी में लगता है। बाकी ये स्मॉल साइज वाली कंपनी को पिकअप नहीं करता है। इसके अलावा गाइस अगर मैं नेक्स्ट म्यूचुअल फंड की बात करूं that is the Motilal Oswal Nifty mid cap one fifty index fund. तो गाइस मिड कैप की जितनी भी डेढ़ सौ कंपनियां हैं इंडिया के अंदर टॉप लेवल वाली वन फिफ्टी कंपनीज, जिसका जो इंडेक्स है यहाँ पे ट्रैक किया जाता है, जैसे मैंने आपको इंडेक्स अभी बताया भी था, तो गाइस उसी से रिलेटेड ये यहाँ पे म्यूचुअल फंड है। इसके अंदर मैं बात करूँ तो जैसे 150 कंपनी के अंदर मिड साइज वाली के अंदर ये इन्वेस्ट करता है, 6% केवल लार्ज कैप कंपनी से, 70% आपका मिड कैप कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट होगा और 12% आपका पैसा जो है यहाँ पे स्मॉल कैप कंपनी के अंदर इन्वेस्ट होगा। अगर मैं इसके रिटर्न्स की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक महीने में माइनस में, क्योंकि ऑब्वियसली बात है स्टॉक मार्केट अभी राइट नाउ माइनस में, लेकिन आप लॉन्ग टर्म देखेंगे छह महीने का रिटर्न 15% है, साल का यहाँ पे 50% का रिटर्न है, दो साल का यहाँ पे 36% का रिटर्न है। तो यहाँ पे गाइस आपकी जो भी टॉप 150 कंपनीज होगी मिड साइज की, उसके पूरे इंडेक्स को ये ट्रैक करता है। उसके बाद में गाइस जो नेक्स्ट इंडेक्स फंड है that is the Edelweiss Nifty 100 quality the 30 index fund. तो गाइस इसके अंदर केवल क्या होता है, जो निफ्टी 100 मतलब टॉप इंडिया की जो 100 कंपनीज है उसमें से केवल 30 कंपनीज ऐसी क्वालिटी कंपनीज को चूज किया जाता है जिसके अंदर ये इंडेक्स जो यहाँ पे इन्वेस्ट करता है। 85% लार्ज कैप, 6% आपका मिड कैप के अंदर इन्वेस्ट होगा। अगर मैं इसके रिटर्न्स की बात करूं तो अभी ये रिसेंटली यहाँ पे एज ए एनएफओ लॉन्च हुआ था और मुझे काफी अच्छा लगा क्योंकि केवल 30 क्वालिटी कंपनी के अंदर ये इन्वेस्ट करता है। तो इस टाइप के भी इंडेक्स फंड के अंदर आप अपनी शुरुआत कर सकते हैं। सो गाइस ये ऊपर मैंने आपको जितने भी बताया वो लार्ज कैप और मिड कैप वाले थे। अब बात करते हैं स्मॉल कैप की, तो इसके अंदर आता है निप्पॉन इंडिया का Nifty small cap 250 index fund. जी हाँ, तो गाइस इसके अंदर स्मॉल कैप की जितनी भी 250 कंपनियां हैं टॉप लेवल वाली, उन सभी के अंदर इसके इंडेक्स को ये ट्रैक करता है। तो 4.5% आपका मिड साइज वाली लेवल वाली कंपनी के अंदर इन्वेस्ट होगा और 81% यहाँ पे आपका स्मॉल कैप वाली कंपनी के अंदर इन्वेस्ट होगा। अगर इसमें रिटर्न्स की बात करूं तो आप 6 महीने में 17%, ए-, एक साल की बात करूं 56% और 65% का आपको यहाँ पे रिटर्न मिला हुआ है। सो गाइस ऊपर हम लोगों ने लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप को यहाँ पे कवर कर लिया। उसके बाद में गाइस जो नेक्स्ट म्यूचुअल फंड है that is the Motilal Oswal Nifty 500 fund. तो गाइस इसके अंदर इंडिया की जो टॉप 500 कंपनीज है उसके अंदर यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट किया जाता है। इसके अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं, एक साल का रिटर्न 36% है, दो साल का रिटर्न यहाँ पे 23% है और ये बेसिकली इंडिया की टॉप 500 कंपनीज में यहाँ पे अपना पैसा जो है इन्वेस्ट करता है। तो जैसे हम लोग ऊपर चल रहे थे, पहले हम लोगों ने निफ्टी 50 को पकड़ा, फिर निफ्टी 100 को पकड़ा, फिर निफ्टी 200 को पकड़ा, तो इस तरह से गाइस ये एक्सपेंड होता जा रहा है। उसके बाद में गाइस जो नेक्स्ट अच्छा इंडेक्स फंड है that is the Axis Nifty 100 index fund. तो गाइस ये भी जो इंडिया की टॉप 100 कंपनीज है उसके अंदर इन्वेस्ट करता है। 87% आपका लार्ज कैप के अंदर और 5% आपका मिड कैप के अंदर इन्वेस्ट होता है। इसके अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं, एक साल का 32%, दो साल का यहाँ पे 21% का रिटर्न है। उसके बाद में गाइस अगर मैं नेक्स्ट म्यूचुअल फंड की बात करूं तो that is the Motilal Oswal Nifty bank index fund. अब गाइस ये निफ्टी बैंक क्या होता है, तो बैंकिंग और फाइनेंशियल एनबीएफसी कंपनी के जितने भी स्टॉक्स है उन सभी के अंदर इसके अंदर इन्वेस्ट किया जाता है। 67% आपका पैसा लार्ज कैप कंपनी और 5.28% पैसा आपका मिड कैप कंपनी में इन्वेस्ट होता है। और अगर मैं इसके रिटर्न्स की बात करूं, एक साल का रिटर्न आपका 22% का है और दो साल का सीएजीआर यहाँ पे कम है, ओनली 6.51%। तो गाइस ये बैंक का जो पूरा इंडेक्स होता है उसको यहाँ पे ट्रैक करता है। उसके बाद में गाइस अगले जो यहाँ पे दो म्यूचुअल फंड है that is related to debt bonds. जी हाँ, लेकिन डेट बॉन्ड्स के अंदर भी ये इंडेक्सिंग का काम करते हैं। तो आईसीआईसीआई का प्रूडेंशियल है और एडलवाइस का निफ्टी पीएसयू बॉन्ड्स है। अब इसके अंदर 40-60 का रेशियो होता है, मतलब 40% सेंट्रल गवर्नमेंट की सिक्योरिटी और 60% स्टेट गवर्नमेंट की। ये केवल उन्हीं के अंदर इन्वेस्ट करता है जो ट्रिपल ए बॉन्ड्स वाले, मतलब सबसे हाईएस्ट सिक्योर।
इसके भी अगर आप रिटर्न्स देखेंगे, अभी रिसेंटली एनओफो लॉन्च हुआ था और एक महीने के अंदर इसने पॉइंट नाइन वन परसेंट और एक ने पॉइंट एट एट परसेंट का यहाँ पे रिटर्न दे चुका है। तो ये देखिए बिल्कुल कॉर्पोरेट जो बॉन्ड्स होते हैं उनसे बिल्कुल ही यहाँ पे डिफरेंट है, ये सिर्फ और सिर्फ इंडेक्सिंग को यहाँ पे ट्रैक करता है। उसके बाद में गाइस जो अगला म्यूचुअल फंड है that is the UTI Nifty next fifty index fund. तो देखिए हम लोगों ने पहले जैसे निफ्टी फिफ्टी की बात की थी, तो अगली जो पचास कंपनियां होती है वो कहलाती है नेक्स्ट फिफ्टी। जी हाँ, तो ये केवल उसी के अंदर इन्वेस्ट करता है। अगर मैं इसके रिटर्न्स की बात करूं तो एक साल में यहाँ पे थर्टी फाइव परसेंट, दो साल का बाईस परसेंट और तीन साल का यहाँ पे पंद्रह परसेंट है। तो देखिए गाइस एक और चीज यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा, आपको हमेशा ये नहीं है, मान लीजिए अगर आप निफ्टी हंड्रेड के अंदर इन्वेस्ट कर देते हैं तो और निफ्टी फिफ्टी या फिर निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी, तो अगर आपको मान लीजिए अगर निफ्टी हंड्रेड में इन्वेस्ट करना है तो आप ये तरीका भी अपना सकते हैं कि आपने पहले निफ्टी फिफ्टी में कर दिया और उसके बाद में निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में कर दिया, तो दो भाई दोनों को मिला के भी तो आपकी निफ्टी हंड्रेड हो जाएगी। तो ये इस तरह से आपको अपनी स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी कि मैं डायरेक्ट निफ्टी हंड्रेड में करूं या निफ्टी फिफ्टी में करूं और उसके बाद मैं नेक्स्ट फिफ्टी के अंदर करूं। उसके बाद में गाइस जो अगला इंडेक्स फंड है that is related to US stock market. तो यहाँ पे नैस्डैक का हंड्रेड इंडेक्स फंड यहाँ पे ट्रैक करता है आईसीआईसीआई का प्रूडेंशियल। आप कई लोग यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल का भी नाम लेते हैं, but that is the FOF, वो फंड ऑफ द फंड है, वो इंडेक्स फंड नहीं है। यहाँ पे सिर्फ आईसीआईसीआई का ही जो है नैस्डैक का हंड्रेड इंडेक्स फंड चलता है। अगर मैं इसके रिटर्न्स की बात करूं, रिसेंटली यहाँ पे एनएफओ लॉन्च हुआ था और अभी ये राइट नाउ माइनस में चल रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली ये प्लस में होगा। उसके बाद में गाइस अगले में इंडेक्स की बात करूं तो that is the S and P five hundred जो कि यूएस का है, यूएस की जो टॉप फाइव हंड्रेड कंपनीज है उन सभी का इंडेक्स। तो यहाँ पे भी आप मोतीलाल ओसवाल का देख सकते हैं, एक साल का यहाँ पे छब्बीस परसेंट का रिटर्न है। तो ये गाइस मैंने आपको फिफ्टीन जो है अच्छे खासे म्यूचुअल फंड्स मैंने आपको बता दिए। इसके अंदर मैंने देखिए लार्ज कैप को यहाँ पे कवर कर दिया, सेंसेक्स को कवर कर दिया, उसके बाद में आपके निफ्टी फिफ्टी को कवर कर दिया, फिर मोमेंटम वाले जो होते हैं इंडेक्सिंग वाले उसको कवर कर दिया, फिर मिड कैप को कवर कर चुके हैं हम लोग, फिर स्मॉल कैप को कवर कर चुके हैं, फिर उसके बाद में टॉप फाइव हंड्रेड कंपनीज को कवर कर चुके हैं, फिर बैंक्स को कवर कर चुके हैं, पीएसयू बॉन्ड्स को कवर कर चुके हैं, उसके बाद में हमारी नैस्डैक मतलब यूएस का स्टॉक मार्केट उसको भी कवर कर चुके हैं। तो गाइस इतने सारे यहाँ पे इंडेक्स है, तो आपको अपनी एक स्ट्रैटेजी बनानी पड़ेगी, आपको किसके अंदर इन्वेस्ट करना है। इन पंद्रह में से आप कोई भी सात या दस के अंदर यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.